खबर मेरट से है जहां मेरट जेल में तैनात पवन जल्लाद ने मिर्भ्या कांट को लेकर बयान दिया है जल्लाद पवन ने कहा जब तक ऐसे अपराधियों को सक्त सजा नहीं मिलेगी कुरूर लोगों में भै पैदा नहीं होगा तब तक ऐसे अपराध देश में खत्म नहीं होगे बेटियों के साथ हो रहे अपराध से गुसे में जल्लाद पवन बोले अगर निर्भ्या के हत्यारों को सरकार फासी पर लटका चुकी होती तो शायद वेटरनरी डोक्टर बेमोत नहीं मारी जाती एक तरफ निर्भ्या के दोशियों को मिले फासी की सजा तामील कराने की मांग जोर पकड़ रही है बिल्कुल बहुत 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 गैंगरीब किया था बड़ा दरदनास उनको तो तुरत लगाए जाती तो अच्छा रहता हुए पूरा देश यानि सवा करोड सवा करोड मैंसे लगा लिए पचास लाग की एक रोड की जो उम्मीद थी कि लिर्भ्या कार्ण को इतने लेड कैसे हो गए उन्हें तो पहली लगानी जाही थी नहीं उसके लिए मैं हर समय त्यार रहता हुए